तुम लोग देखोगे, बहुत केशन दिखला है, कि बाग में मर गया, हम फीर उसके बचा दिये। देखें हो तुम लोग, क्यों? उसका नाद शेल तक तक खाए, मरन के बाद भी दो-चर घंता हर मन उसका नाद शेल कम करता है। इस चाहँ में हुआ तो हो जाएगा, जहाँ नाद शेल भी तुमबंद डिया उसका मौन उसका निकल गया खोज में, थी खोजशा को रखना है। किसी की कोज तो सालों के लिए हो सकता है ना, तो अक्ति तूरा तो जब जहां नाज सेल भी काम बंद कर दिया, तब क्या होगा, ना वो विदेही मन अपने संसकार के साथ शरीर की खोज में निकल पड़ेगा, अच्छा कि इस पड़ा के शरीर हो चाहेगा, ना उसका जो संसक जमा हुआ है, ताकि उसकी स्थूर्ती हो, उसके विकास हो, वैसा उसी तरह अब की देव खोजेगा, पत्ना से एक प्यक्कड भी बनारस गए, एक साथू भी गए, तो साथू जाके क्या बनारस में खोजेगा, कहा साथू संथा है, अब खोज रके तो ठीक पहुच और एक प्यक्कड गए, बनारस में से खोजेगा, कहा साथ आपकी दुकाना थेग, उसको में जाएगा, अई बता है ना, तो जीस की खोज जीस तरह की, तो जीस मनुष का सांस्कार जाएगा था, उसको उसी तरह का आधार में जाएगा, हम उसे बोले ना, कि अबर खाएंगे, तो ठेट एक शुआशा सरी दुसकर में जाएगा, देर नहीं होगी, और किसी का कि अबर रुपिया, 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 तो जीसी बैंक में या किसी बनिया के, वो कैस्ट बन जागा, उसके पेट में हजार हजार रुपिया, तो चा जैसी प्राक्ती भी तो मन बैठा हुआ नहीं रहता है, उसस्पेंड़ माइन, उस कबर के नीचे घूश के, काब क्यामत का दिन आएगा, उसके इंतजार में दाएगा, यह जीवन धन के बिरोधिया, तो नहार चीर चलती है, चलना जगत का नियाम है, जिसके चलते इसका नामे है जगत, जगत पर चलने वाला, तो अनुंत काल के लिए दासजार, वीशाजार, दो लाग, चार लाग साल तक कबर के नीचे कोई रहेंगे नहीं हो सकता है, और कबर आज है, और कालु धानता खेट भी हो जा सकता है तो, आज जिस जग में कबर कल उस जग में धानता खेट हो जाएगा, ते अयोब्तिक हैं, ये तुम लोग मत मनों होता है क्या, ना जहां लोग मन और रू में क्या पाठक या खित समझ नहीं सकते हैं, वहीं लोग ऐसा कहते हैं, जहां लोग सुप्रमेंटल बोडी को ही रू समझ लेते हैं, वहीं लोग ऐसा कहेंगे, जिनमें सही फलसफा का ज ज्यान है, सही दर्शन का ज्यान है, वो ऐसा नहीं कहेंगे। अच्छा, और वेश में एक बात है, ये जो चरण विचार के दिन जो मानते हैं, उनको यह भी तो समझना चाहिए था, कि इस दुनिया में कोई आजमी बहुत सूप में थे, कोई बहुत दूप में थे, तो जो सूप में थे, क्यों सूप में थे, जो दूप में थे, क्यों दूप में थे, या परमात्मा में पार्शिया लिखी है, या परमपूरस में पार्शिया लिखी है, किसी को सूप पर बात क्या है, नक्रम के अनुसार धीरे धीरे आगे बढ़ते जाएंगे, क्रमसे इंटिलेक्टियल विस्तार होगा, इंट्यूशनल विस्तार होगा, यही सबावी का है, उसके अनुसार मौत के बाद भी फिर नाई देह मिलेगी, बात ही है, और अगर हम बोलते हैं कि नहीं, अभी मरा मौनुस्क जनम ही प्रफम जनम उन्ता था, तो सबाल ही होगा क्या, क्यों परमातमा एक को सुखी, एक को दुखी, एक को धार्मिक, एक को अधार्मिक बनाएं, तो दुसारों पर परमपुरुष पर हो जाएगा, और दूसरी बात है, कि ना इस दुनिया में जो तो भादमिक थे, जो आधार्मिक थे, परमपुरुष क्यों तब उसके भादमिक नहीं बनाये थे, वो आधार्मिक थे, अधार्मिक, उन्हों की हालात में मरे है, और मरने के बाद अनन्द कालप्र को दूज़दियाग में जलते रहेंगे, ये सब इंसाद की बात नहीं किसी को दोजक यह क्या बात है जी कि दुनिया में आये थे मुनिस के बन के सीधे आये हम लोगे दर्शन करने से बन सीधे मुनिस नहीं बनेंगे तो जो आये और परमात्मा उसको सही रह नहीं दिखलाए और उदोजक की आग में जलते रहेंगे यह भी ठीक बिचार नहीं हुआ फिर किसी को इमान सिखलाए और बहुत कुछ सिखलाए और आखिर का बिचार के अनुसार उसको विहस्त मिल गया तो यह भी पैस्यलिकी फेवरिकिजम हो गया यह भी फेवरिकिजम हो जाता है इसलिए वो अनन्त स्वर्ग और अनन्त नरक भी यह ऐसा विचार भी तूटी पूर्ण है अनन्त स्वर्ग नाम की कोई चीज नहीं है अनन्त नरक नाम की भी कोई चीज नहीं है अथा दोजक बोलो चे हबिया दोजक बोलो यह सा बात ठीक नहीं है ये कुछ संस्कार कथा दार्षन के सही ज्ञान के आभाब से लोग ऐसा कहते हैं आज की विचार के अनुसार आज के जो फ्रग्रेसिव हीमन स्वसाइटी इसे मानियता नहीं दे सकते हो तुम नग बूल सकते हो जो भूर भूबस्वा महाजना तपसत तये जो सकते लोग इसमें भी श्वार लोग है ना तिस्रा भूर भूबस्वा श्वार लोग को ही स्वार्ग कहते हैं फोकित में अठा मेनुष जब सदकर्ण किया सास्तर कहता है, स्वधकर्म किया सrüउर्ग का लूप था उसके मन में. तो जब तक वो स्वधकर्म किया, स्वधकर्म का जो capital पुञजी उनके पास आये, उसके भूग के लिए वो स्वध कर जाता था, पुराने ख्याल के लोग च vezes लोग कहते थे. और सदकर्म का पूंजी जहाँ खतम हो जाने के बाद फिर नीचे गिर जाता है और असदकर्म के अनुसार कस्थ भोग करते हैं ये दो भी कुछ अथा विचार है क्यों ना सवाग खतम हो जाता है सदकर्म खतम होने के साथ-साथ तो नगर यह भी ठीक लक्ष नहीं है, श्वाग भी कितीका लक्ष नहीं बनना चाहिए, लक्ष बनना चाहिए परम पुरुजियों की रूर बोबर्शा माजना तप सत्या, सत्या लोग में रिखिते हैं, तो अनन्त श्वाग अनन्त नरक यह तो अवसे तुछी पूर्ण बि जियुत ऑंठ सबसे नीचे डेके परमें रिखान सत्या, सत्या लोग से सत्या लोग सb से नीचे सब्डम है रिखान सब ररशातल के में कानि रिखिते हैं। तो यह विचार जो है यह अननत-फ्वार्ण नरक के विचार से कौं तूर्धिपूर्ण है, और यह भी तूर्ध पोर्ण होल न कि ना मुनूश्य कर्म करीमक संही यह वाट तो ठीक है गिन्तु पहले सर्ग्बात होगा पिछे नरग्बाद मैं इसका प्रवान क्या है वो पहले नरग्बात पिछे स्वर्गंबाद होगा इसलिए ऐसा विचार, इस तरह के विचार कभी हम लोग तोग साहन नहीं दे सकते हैं, जन्द भी यह कम तूठी पूर्ण है तो इसमें तुम लगे समझ गयों कि सबसे पहले मुनुस का जीवन आया, यह विचार तूठी पूर्ण है दूसरी बाद एक प्यामत के दिन जो विचार होगा यह तूठी पूर्ण है मुनुस कहां रहेगा कबरगा में यह विचार भी तूठी पूर्ण है तो लोग अपना कर्म करोगे और कर्म को प्रम्भारपन करोगे प्रम्भार्पनम ब्रह्मा होगी, प्रम्भार्पन ब्रह्मा होगी, ब्रम्भार्पन ब्रह्मा में म्यार्पन करोगे, और करते करते जब कर्म कच्छा हो जागा, कर्म समाधी होगी, तब सत्य लोग में प्रम्भार्पन स्थीत हो जाओगे, और अनंकाल का थानंद में यही है सही रस्ता